दोस्तो स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम कावरी जेट इंजिन के फ्यूचर के बारे में बात करेंगे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे गुर्वर्मेंट अभी इंडिनियस फाइटर जेट प्रोग्राम के उपर फोकस कर रही है और हम एक सफदेशी फाइटर जेट को पूरी तरह सफदेशी तब तक नहीं बना सकते जब तक हमारे पास एक सफदेशी जेट इंजन ना हो अभी तक यो प्लैन है उसमें अगले कुछ सालों में हमारी इंडिनेर फोर्स तीन सो के करीब इंडिनस फाइटर जेट्स को इंडक्ट करने वाली है जिन के लिए हमें इंजिन्स की जरूरत है और इन इंजिन्स के बारे में अगर हम बात करें तो एक fighter jet की पूरी life में उसे 3-4 engines की जरूरत पड़ती है तो अगर अंदाजा लगाया जाए तो हमारे देश को अगले कुछ सालों में 1000 से ज़्यादा engines की जरूरत होगी और अगर हमारा देश ऐसे engines को खुल develop नहीं कर पाता है तो हमें इतने सभी engines को बाहर से खरीदना पड़ेगा यही कारण है कि यह fighter jet engine हमारे लिए इतना जदा important है तो चलिए इस fighter jet engine के future के बारे में बात करते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश ने एक कावरे engine project शुरू किया था कावरे engine के बारे में आप में से बहुत सारे लोग जानते ही होंगे इसके बारे में बहुत बार बात भी की गई है और हमने भी इसके उपर काफी वीडियोस बनाई है यह engine हमारे तेजस fighter jet के लिए बनाया गया था लेकिन यह अपने required parameters को meet नहीं कर पाया था यह एक low bypass ratio after burning turbofan engine होने वाला था जिसमें 6 stage core high pressure compressor होने वाला था और एक 3 stage low pressure compressor होने वाला था GTRE ने ऐसा plan किया था कि वो तेजस aircraft को इस engine के साथ fit कर पाएंगे उसके साथ ही वो इस engine के साथ एक multi-axis thrust vectoring nozzle के साथ fit करने वाले थे जिससे तेजस aircraft की maneuverability भी काफी improve होने वाली थी इस engine के core का नाम काबिन ही रखा गया था यह engine हमारी भारतिय operating environment के लिए डिजाइन किया गया था यह हमारे गर्म deserts में भी काम कर सकता था और हमारी बहुत थंडी mountain ranges में भी काम कर सकता था जानिकि यह गर्म और ठंडे दोनों मौसमस में काम कर सकता था GTRE ने ऐसा plan किया था कि वो इस engine को इतना capable बनाएंगे कि इसके इस्तेमाल से तेजस aircraft सुपर cruise कर पाएगा सुपर cruise करना उस capability को कहते हैं जिसमें कोई भी aircraft सुपर सुनिकली cruise कर पाए बिना अपने afterburner को चलाए इस engine को ऐसे plan किया गया था कि इसका जो maximum thrust होगा वो 90 से लेकर 95 KN तक का होगा लेकिन यह अपने required thrust को meet नहीं कर पाया यह engine अपने 52 KN के dry thrust को demonstrate कर पाया था और 81 KN के afterburner के साथ thrust को generate कर पाया था यहाँ पर हम इस engine के failure के बारें बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे इस engine के future के बारे में इसको बनाने के लिए फ्रांस के snackma ने मदद की offer की थी लेकिन उनों ने इसके लिए ज़्यादा कीमत मांगी थी और engine के लिए core technology देने इसे भी मना कर दिया था इसके बाद ये project आगे नहीं बढ़ पाया यहाँ पर आपको बता दें कि हमें ज़्यादा जरूरत engine की core technology की है जो बाकी technologies हैं उन्हें DRDO और GTRI ने पहले ही perfect कर लिया है लेकिन जो core engine technology है वो कोई भी company देने के लिए तयार नहीं है सबसे पहले बात करते हैं कावरी dry engine के बारे में Officially अभी सिर्फ कावरी dry engine ही कावरी engine का officially sanction derivative है इसके लिए ही government ने funds जारी किये है ये engine हमारे घातक unmanned stealth UKEV के लिए बनाया जाएगा इस engine का नाम IUCEV UHF 20 रखा गया है ये engine हमारे घातक unmanned combat aerial वहकल में इस्तिमाल किया जाएगा sources के मताबिक इस engine की testing बहुत जल्द शुरू हो जाएगी और अगरे तीन सालों तक ये engine तयार हो जाएगा ये engine एक non after burning engine होगा जाने कि इसमें after burner का इस्तिमाल नहीं किया जाएगा और ये 52 KN का thrust generate कर पाएगा जिससे इसको इस्तिमाल करने वाले एक craft का infrared signature काफी कम हो जाएगा D.I.O का plan है कि वो इस engine के कम से कम 3-4 dry prototype बनाएगे और इन prototype की full spectrum ground testing की जाएगी और इसके बाद ही इस engine को fly test किया जाएगा sources ने बताया है कि इस engine की ground testing complete कर ली गई है और अगले 2-3 सालों में इसका working prototype त्यार हो जाएगा prototype त्यार हो जाने के बाद और इसकी certification के बाद इस engine को हमारे आने वाले 15 10 class वाले stealth UCAV program में इस्तिमाल किया जाएगा इसके बाद DR.DO ने 110 KN thrust वाले engine को बनाने का proposal ministry of defense को दिया था इसके बाद DR.DO ने ministry of defense को ऐसा proposal दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि वो एक ज्यादा high capacity वाला jet engine develop करना चाहते हैं उन्होंने 110 KN thrust class वाले engine को develop करने की बात की थी लेकिन ministry of defense ने इस proposal को reject कर दिया था उनका कहना था कि अभी आप पहले कावरी के dry engine की development को पूरा करकर दिखाएं उसके बाद ही आपको एक नया ज्यादा powerful engine बनाने दिया जाएगा इसके बाद एक ऐसी news आई थी जिसमें ऐसा बताया गया था कि रोल्स रॉइस और DR.DO मिलकर एक jet engine develop करने वाले हैं 2017 में भारत और UK ने एक agreement sign किया था जिसमें दोंदेश मिलकर advance defense products develop करने वाले थें जिसमें एक gas turbine engine में शामिल था अभी 2020 में इस project के लिए confirmation UK की तरफ आई थी इसके बाद 2020 में इस engine project को लेकर UK की तरफ से एक confirmation आई थी जिसमें उन्होंने announce किया था कि दोनों देश बहुत जल्द मिलकर एक jet engine develop करने वाले हैं लेकिन हमारी भारतिय साइड की तरफ से कोई भी इस बात को लेकर confirmation नहीं आई थी रॉल्स रॉइस ने ऐसा announce किया था कि यह जो नया jet engine होगा वो बिलकुल नया होगा इसमें नया core design होगा और DRDO और रॉल्स रॉइस दोनों मिलकर इस engine को develop करेंगे उनके मताबिक DRDO इस engine को develop करेगा जिसमें एक बड़ा fan इस्तिमाल किया जाएगा जिससे यह engine high distortion को भी tolerate कर पाएगा और इसके साथ ही GTRE और रॉल्स रॉइस मिलकर इसका एक after burner module डिजाइन करेंगे यह नया fan DRDO दोरा develop किया जाएगा जिसमें stealth features होंगे और anti icing system होंगे जिससे यह engine modern 5th generation fighter jets में इस्तिमाल किया जा सकेगा sources के मताबिक यह जो नया engine core होगा वो Eurojet EJ200 low bypass turbofan engine से नहीं लिया जाएगा इस Eurojet engine को Rolls-Royce ने इससे पहले develop किया था और ऐसी speculation लगाई जा रही थी कि इस engine की development के लिए शायद Rolls-Royce इसी engine के core का इस्तिमाल करे लेकिन अभी ऐसी जानकारी मिली है कि क्योंकि इस engine को बहुत सारी company से मिलकर develop किया है तो Rolls-Royce के पास इसके technology rights नहीं है और इस engine के multiple IP rights है और यही कारण है कि जो Rolls-Royce नया engine बनाएंगी वो बिल्कुल नया बनाया जाएगा और इसके IP rights इंडिया के पास होंगे IP rights से मतलब है intellectual property rights जाने कि इस engine की technology का पूरा मालिक भारत होगा और हम इस technology का इस्तिमाल future engines में भी कर पाएंगे Rolls-Royce का दावा है कि यह जो नया engine core होगा वो Eurojet EJ200 core से ज़्यादा powerful होगा और ज़्यादा advanced होगा इस engine में नई thermal signature management होगी और एक नया DRDO fan होगा जिस से turbine और exhausted air दोनों को ठंडा किया जा सकेगा यह नया engine ज़्यादा effective starter generator का इस्तिमाल करेगा जो कि हमारी भारतिय climate के लिए ज़्यादा suitable है और इस engine का जो dry weight होगा वो एक टन से कम होने वाला है और इस engine के core और fan को इतना मजबूत बनाया जाएगा कि यह हमारी देश की dusty conditions में भी काम कर पाए इस engine के बारे में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इस engine का maximum thrust 110 कN से भी ज़्यादा होने वाला है इसके बाद अब एक सवाल सामने आता है कि हमारे AMCA fighter jet में कौन सा engine इस्तिमाल किया जाएगा तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि हमारे AMCA fighter jet में रॉल्स रॉल्स दोरब बनाया गया engine ही इस्तिमाल किया जाएगा क्योंकि जो इससे पहले हमें engine आफर किये जा रहे हैं वो इतनी ज़्यादा electricity भी प्रडियूस नहीं कर पाते हैं और नहीं उनका thermal signature कम है जो कि एक 5th generation fighter aircraft में चाहिए होता है यही कारण है कि यह जो नया engine होगा यह खास तोर पर 5th generation fighter jets के लिए बनाया जाएगा और यह हमारे AMCA fighter jet के लिए एक ideal option होगी और एक बार हमारे कावरी dry engine की development पूरी हो जाने के बाद DRDO इस नहीं technology के साथ हमारे खुद के कावरी engine को भी develop कर पाएगा जो कि हम हमारे twin engine deck based fighter aircraft और हमारे future aircraft में भी इस्तिमाल कर पाएगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आप को यह वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूर लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो जै हंद बंदे मात्रम